शासकीय नेहरू डिग्री कॉलेज के प्रांगण में किसी प्राइवेट व्यक्ति द्वारा मेला लगाया जा रहा है, जबकि कार्यालय आयुक्त उच्च शिक्षा विभाग मध्य प्रदेश शासन द्वारा जारी पत्र क्रमांक पंद्रह तैतीस दिनांक 28 दिसंबर 2011 में स्पष्ट आदेश है कि कॉलेज एवं विद्यालय के प्रांगण में केवल खेल एवं अन्य शैक्षणिक गतिविधियों के अलावा अन्य किसी भी तरह के आयोजन पर रोक लगा दी है। महाविद्यालय परिसर भवन में किसी भी तरह की व्यावसायिक गतिविधियों का संचालन नहीं होना चाहिए। शासकीय नेहरू महाविद्यालय सबलगढ़ में बीए, बीएससी, एमएससी एवं अन्य उच्च शिक्षा की कक्षाएं संचालित होती है, जिनमें करीब 400 छात्र छात्राएं हैं। वैसे तो वर्ष भर कॉलेज में पढ़ाई नहीं होती है, जबकि महाविद्यालय की परीक्षाएं आने वाली हैं और ऐसे में कॉलेज में कक्षाएं लगना भी जरूरी है, परंतु कॉलेज से सटे परिसर में किसी प्राइवेट व्यक्ति को मेला लगाने के लिए दे दिया है। ठेकेदार द्वारा अभी तक एसडीएम की परमिशन भी नहीं ली, उससे पहले ही मैदान में मेला के लिए टीन, चद्दर, झूला और दुकान बनना भी शुरू हो गए। ठेकेदार द्वारा यह भी नहीं सोचा कि एसडीएम अनुमति दे तभी मेले में दुकानों की तैयारी की जाए, परंतु ठेकेदार ने एसडीएम की परमिशन को भी जरूरी नहीं समझा। यहां तक कि महाविद्यालय के प्राचार्य से भी अभी किसी तरह की अनुमति नहीं ली गई है और कॉलेज में छात्र छात्राओं की कक्षाएं लगेगी, वही उनके एग्जाम भी महाविद्यालय के भवन में होंगे। ऐसे समय में मेला लगना और मेले में जो दुकानदारों और झूला द्वारा शोर शराबा होगा, उससे छात्र छात्राओं की पढ़ाई में व्यवधान आएगा, परीक्षा में भी व्यवधान आएगा। ठेकेदार द्वारा बिना अधिकारियों की परमिशन के अपनी मनमानी एवं हठधर्मिता से कॉलेज परिसर में मेला के लिए दुकानें तैयार करवा दी, जबकि अभी तक एसडीएम महोदय एवं कॉलेज प्राचार्य द्वारा किसी भी तरह की परमिशन नहीं दी गई है। इस संबंध में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद भी अपना विरोध दर्ज करा चुकी है और वह प्राचार्य को पत्र लिख चुकी है कि जब आपने परमिशन नहीं दी तो फिर मेला कैसे लग गया। और उच्च शिक्षा विभाग का आदेश भी है कि कॉलेज प्रांगण में अन्य किसी प्रकार की गतिविधियां न की जाए, कॉलेज परिसर में सिर्फ पढ़ाई संबंधित गतिविधियां ही संचालित की जाए, अन्य किसी तरह की गतिविधियों के लिए कॉलेज परिसर को देना यह शासन के आदेश के खिलाफ है। सबलगढ़ से रवि सोनी की रिपोर्ट।